बदलते भारत की ये रफ्तार 1985 की है जब हीरो हॉंडा की पहली बाइक CD100 बाजार में आई और देखते ही देखते भारत के युवाओं की पहली पसंद बन गई इसका एवरज एक लीटर में 80 किलो मीटर था वो भी गैरेंटी के साथ हीरो हॉंडा मोटर कॉप के फाउंडर ब्रिज मोहनलाल मुझाल ने इसे बनाया 1983 में जापानी मोटर साइकल कमपनी हॉंडा ने भारत में हीरो के साथ मिलकर बाइक बाजार में कदम रखने की प्लानिंग की और इसमें साथ आए ब्रिज मोहनलाल मुझाल 1984 में दोनों की बीच इस बारे में करार हुआ और हीरो हॉंडा मोटर का गठन किया गया 13 अप्रेल 1985 में हीरो हॉंडा की पहली बाइक CD100 बाजार में आ गई ये वो समय था जब भारत की सडकों पर दोडने वाली जाबा और राजदूत मोटर साइकल को लोग ज्यादा पसंद नहीं कर रहे थे हीरो हॉंडा की बाइक बाजार में आने के बाद इसने सबसे कम समय में भारत के बाजार पर कबजा कर लिया जापानी कमपनी के तक्नीक के बदौलत हीरो हॉंडा देश की धड़कन बना दैनेकभासक.com की रिपोर्ट